हाय गाइस, मैं हूं Abiha Intikhab, आपके अपने यूट्यूब चैनल Abiha Classes सफलता की सोच में आपका स्वागत है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं भारतीय इतिहास में हम क्या पढ़ेंगे, पूर्व ऐतिहासिक काल और प्रारंभिक ऐतिहासिक काल। तो देखिए, इस वीडियो में मैंने बहुत कम टाइम में जितना ज़्यादा से ज़्यादा कवर हो सकता है उतना कवर करने की कोशिश की। मैं यहाँ वैदिक काल पढ़ूंगी, मैं यहाँ पे आपको डिटेल में, जिसे आप बोल सकते हैं, एक संक्षिप्त विवरण दूंगी पूर्व ऐतिहासिक काल का और प्रारंभिक ऐतिहासिक काल का। देखिए, भारतीय इतिहास बहुत बड़ा है, इसे एक वीडियो में समा लेना बहुत मुश्किल है। अगर हम प्राचीन की बात करते हैं, मध्यकालीन की बात करते हैं, फिर आधुनिक की बात करते हैं तो नहीं हो पाएगा। लेकिन यहाँ पे मैं पूर्व ऐतिहासिक काल और प्रारंभिक ऐतिहासिक काल की बात करूंगी। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर history, geography, economics, GS, current affairs और साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब्स की जितनी भी नोटिफिकेशन आती है उसकी पहली इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाई जाती है। तो बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। भारतीय इतिहास, तो देखिए इस पे हम थोड़ी बात कर लेते हैं। भारत के इतिहास को अगर विश्व के इतिहास के महान अध्याय में से एक कहा जाए तो इसे अतिशयोक्ति नहीं कहा जा सकता। देखिए, भारत का इतिहास विश्व के इतिहास में एक महान अध्याय है। इसका वर्णन करते हुए भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, विरोधाभासों से भरा लेकिन मजबूत अदृश्य धागों से बंधा भारतीय इतिहास की विशेषता है कि वो खुद को तलाशने की सतत प्रक्रिया में लगा रहता है और लगातार बढ़ता रहता है। इसलिए इसे एक बार में समझने की कोशिश करने वालों को ये मायावी लगता है। इस अद्भुत उपमहाद्वीप का इतिहास लगभग पचहत्तर हजार साल पुराना है और इसका प्रमाण होमोसेपियंस की मानव गतिविधि से मिलता है। यह आश्चर्य की बात है कि पाँच हजार साल पहले सिंधु घाटी के सभ्यता के वासियों ने कृषि और व्यापार पर आधारित एक शहरी संस्कृति विकसित कर ली थी। क्या विकसित कर ली थी? एक शहरी संस्कृति। किसने? सिंधु घाटी सभ्यता के वासियों ने। आगे चलिए बात करते हैं पूर्व ऐतिहासिक काल के बारे में बात करते हैं। इसमें हम देखते हैं पाषाण युग। पाषाण युग में हम क्या देखते हैं, पांच लाख से दो लाख साल पहले शुरू हुआ था और तमिलनाडु में हाल ही में हुए खोजों में इस क्षेत्र में सबसे पहले मानव की उपस्थिति का पता चलता है। पांच लाख से दो लाख साल पहले की बात हो रही है। देश के उत्तर पश्चिमी हिस्से में हम दो लाख साल पहले के मानव द्वारा बनाए गए हथियार भी खोजे हैं। कांस्य युग की बात करते हैं, हम कांस्य युग के बारे में देखते हैं तो भारतीय उपमहाद्वीप में कांस्य युग की शुरुआत लगभग 3300 ईसा पूर्व सिंधु घाटी सभ्यता के साथ हुई थी और प्राचीन भारत का एक ऐतिहासिक हिस्सा हो, हिस्सा होने के अलावा यह मेसोपोटामिया और प्राचीन मिस्र के साथ साथ विश्व की शुरुआती सभ्यताओं में से एक है। इस युग के लोगों ने धातु विज्ञान और हस्तशिल्प में नई तकनीक विकसित की और तांबा, पीतल, सीसा और टीन का उत्पादन किया। देखिए, कांस्य युग के बारे में आप एक सीधा सा बोल सकते हैं, कांस्य युग धातुओं की खोज के लिए जाना जाता है और पाषाण युग हथियारों की खोज के लिए।
आगे चलिए हम देखते हैं प्रारंभिक ऐतिहासिक काल, वैदिक काल की बात करते हैं। भारत पर हमला करने वालों में पहले आर्य थे, ठीक है। भारत पर हमला करने वालों में पहले लोग कौन थे? आर्य थे। वे लगभग 1500 ईसा पूर्व उत्तर से आए थे, 1500 ईसा पूर्व में उत्तर से आए थे और अपने साथ मजबूत सांस्कृतिक परंपरा लेकर आए। संस्कृत उनके द्वारा बोली जाने वाली सबसे प्राचीन भाषाओं में से एक थी और वेदों को लिखने में भी इसका उपयोग हुआ, जो कि बारहवीं ईसा पूर्व की है और प्राचीनतम ग्रंथ माने जाते हैं। वेदों को मेसोपोटामिया और मिस्र के ग्रंथों के बाद सबसे पुराना ग्रंथ माना जाता है। उपमहाद्वीप में वैदिक काल लगभग हम क्या देखते हैं 1500 से 500 ईसा पूर्व तक रहा और इसमें ही प्रारंभिक भारतीय समाज में हिंदू धर्म और अन्य सांस्कृतिक आयामों की नींव पड़ी। आर्यों ने पूरे उत्तर भारत में खास तौर पर गंगा के मैदानी इलाके में वैदिक सभ्यता का प्रसार किया। ठीक है, आर्यों के बारे में बात हो रही है यहाँ पे, वैदिक काल आर्यों के लिए ही जाना जाता है। आगे बात करते हैं महाजनपद। इस काल में भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के बाद शहरीकरण का दूसरा सबसे बड़ा उदय देखा गया। महाशब्द का अर्थ है महान और जनपद का अर्थ है किसी जनजाति का आधार। वैदिक युग, वैदिक युग के अंत में पूरे उपमहाद्वीप में कई छोटे-छोटे राजवंश और राज्य पनपने लगे थे। इसका वर्णन बौद्ध और जैन साहित्यों में भी है, जो कि 1000 ईसा पूर्व पुराने हैं। 500 ईसा पूर्व तक 16 गणराज्य या कहें कि महाजनपद स्थापित हो चुके थे, जैसे काशी, कोसाला, अंग, मगध, वज्जी या वर्जी, मल्ला, चेडी, वत्स, वत्स या वंश, कुरु, पंचाल, मत्स्य, सुरसेना, आसाका, अवंती, गंधारा और कंबोजा। देखिए इनके बारे में हमें पुराने जो बौद्ध ग्रंथ है उसमें भी पता चलता है। फारसी और यूनानी विजय। उपमहाद्वीप का ज्यादातर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र जो कि वर्तमान में पाकिस्तान और अफगानिस्तान में है, फारसी अकेमेनिडी, ठीक है, साम्राज्य के डोरियस द ग्रेट के शासन में जो हम देखते हैं 520 ईसा पूर्व में आया और करीब दो सदियों तक रहा। 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने एशिया माइनर और अकेमेनिड साम्राज्य पर विजय पाई। फिर उसने भारतीय उपमहाद्वीप की उत्तर पश्चिमी सीमा पर पहुंचकर राजा पोरस को हराया। पोरस को पेरू के नाम से भी जाना जाता है, हराया और पंजाब के ज्यादातर इलाके पर कब्जा कर लिया। देखिए पोरस को इसने हरा तो दिया, लेकिन इसने पोरस को राज्य वापस कर दिया था, तो ये यहाँ पे शासन नहीं कर पाया। और जब सिकंदर ने भारत पर अटैक किया था, सिंध के क्षेत्रों पर अटैक किया था, तो उस समय मगध में एक बहुत ही बड़ा शासन था, बड़ा शासन चल रहा था घनानंद का, और उसके पास एक विशाल सेना थी। सिकंदर ये चीज जानता था कि अगर वो भारत में एंटर करता है और मगध की तरफ जीतना चाहता है मगध को, तो उसकी सेना हार जाएगी, क्योंकि उसकी सेना विजय अभियान पे निकली थी, विजय पूरे विश्व को जीतने के लिए निकली थी, पूरे विश्व के विजय अभियान पे निकली थी, तो वो एकदम थक चुकी थी जीतते हुए। तो अगर वो मगध की सेना से लड़ती तो हो सकता है वो हार जाती। ये चीज सिकंदर जानता था, इस कारण भी सिकंदर पीछे हट जाता है और पोरस को हरा कर ही वो उसके इलाके वापस करके वापस चला जाता है।
तो अब मैंने सिकंदर भी पढ़ाया है चैनल पे अपने, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं वो सब पढ़ाए जाते हैं। कमेंट करके आप कोई भी इससे रिलेटेड टॉपिक हमें दीजिए, हम उस पर ज़रूर पढ़ाएंगे आपको। तो आज का लेक्चर बस इतना ही। लेक्चर देखने के लिए थैंक यू.